मस्कार दोस्तों मैं आप सभी के योटीब चैनल ब्रिश्टेक में स्वागत करता हूं जैसा कि पिछले टुडियोरियल में आपसे एक क्रिशन पुछा गया था कि ब्रिश्ट में सबसे बड़ा छित्र फल किस देश का है तो इसका उत्तर हुब है दोस्तों रूस रूस सबसे बड़ा देश है छित्र फल की दुरिश्ट से तो हम दूसरा देखते हैं एक मिनट में मनुस्च का हिर्दाय सामान देता है इनल बहत्तर वार थाड़कता है स्वस्त मनुस्तों का दूरवीन की अविसकारumuz होता है उसका अविसकार किस ने किया था तो इसका उत्तर होगा ग भारत छोड़ों आंदोलन के बक्त कांग्रेस के अधिक्स थे मौलाना अबुलकलाम आजाद एरफोर्स टेकनिकल कॉलेज कहां है तो उत्तर होगा बैंगलोर में बैंगलोरो में एरफोर्स टेकनिकल कॉलेज है भारत में टेवल टेनिस एसोशियेशन कम बनाया गया था तर 1938 भी में कौन सी अध्योगिक नीत प्रस्ताओं को भारत का आर्थिक सम्मिधान भी कहते हैं तो उत्तर होगा अध्योगिक नीत 1956 सुद्ध सोना कितने केरेट का होता है सुद्ध सोना 24 केरेट का होता है कितने केरेट का फिर 23 केरेट का मिलावटिया ने लगता है दोस्तों काउन सा देश है जहां पर मृत सरीर को हजारों साल तक संरक्षित रखा जा सकता है तो मिस्र एक ऐसा देश है जहां पर हजारों साल मृत शरीर को रखा जा सकता है योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे उत्तरोगा गुलजारी लाल लंदा ताज महल का निर्माण करने वाला मुख कलाकार कौन था करवाने वाला नहीं साह जहां तो निर्माण करवाए थे लेकिन करने वाला उस्ताद एहमद लाहौरी मुख कलाकार था सीमिन्ट उत्पाधन में किस राज्यका भारत में पहला इस्थान है भारत में पहला इस्थान किस राज्यका है सीमिन्ट उत्पाधन में उत्तरोगा राजस्थान राजनीतिक दलों का पंजी करान किसके द्वारा होता है तो राजनीतिक दलों का पंजी करान निर्वाचन आयोग द्वारा होता है राश्टी विक्यास परिशत का गठन किस साल किया गया था? राश्टी विक्यास परिशत का गठन 6 अगस्त 1922 में किया गया था भासा की सबस्चोटी इकाई क्या है? यदि आपको कोई लेंग्वे सीखनी है तो इसकी सबस्चोटी इकाई क्या होती है? तो उसकी word हिंदी में लिंग का निर्धारन किस से होता है संग्यासिम अब आपके लिए आज का एक नए question है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे आपको comment section में इसका answer देना है कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे तो दोस्तों आपको comment section बताना है कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे ठीक है दोस्तों current में तो माननी नारिद मोधी जी चल रहे है पर प्रथम कौन थे ये आपको पता लगाना है और बताना आपको यदि ये वीडियो पसंद आ रहा है तो हमारी वीडियो को लाइक करिये दोस्तों कर सांद सेयर करिये और यदि आपनी अजी तक हमारे इस channel और व्रेश्टेक को सब्स्राइब ही किया तो सब्स्राइब करिये ताकि आपको नई वीडियोज के अपडेट मिलती रहें इस तरह की वीडियो से आप जुड़े रहें और कमेंट ज़रूर करें दोस्तों इसलिए कि आपको क्यूस्टिन के अंसर आते हैं या नहीं आते हैं ये चीज जानकारी होना बहुत ज़रूरी है और आपको आपका रिवीजान होता रहेगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपको अगले टुटियोरियल में तक तक के लिए जाये हैं